हेलो विद्यार्थियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Raghav sir science में। आज हम कक्षा-10वीं विषय-विज्ञान के अध्याय 11 मानव नेत्र एवं रंग बिरंगा संसार के महत्वपूर्ण ज्ञान आधारित प्रश्न को समझेंगे। आज का हमारा प्रश्न है,
दूरदृष्टि दोष क्या है, इसके कारण और निवारण को भी हम सचित्र समझाएं, तो इसमें भी हम आपको उत्तर बताएंगे, सटीक, सरल और साथ ही साथ कारण और निवारण का चित्र। लेकिन इस पूरी घटना को हम एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से देखें ताकि हमारा कॉन्सेप्ट यानी हर चीज बिल्कुल स्पष्ट हो जाए। लीजिए चलते हैं दूरदृष्टि दोष की ओर। दूरदृष्टि दोष, नाम इसका दूरदृष्टि दोष है, लेकिन इसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट या साफ दिखाई देती हैं और निकट या पास की वस्तुएं दिखाई नहीं देती। तो आपको नाम से कंफ्यूज नहीं होना है। नाम है दूरदृष्टि दोष, लेकिन दूर की अच्छी दिखेगी और निकट की साफ नहीं दिखेगी, उल्टा। तो जब मनुष्य को दूर की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं लेकिन निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती, तो उसके इस दृष्टि दोष को हम दूरदृष्टि दोष कहते हैं। चलिए दूरदृष्टि दोष से बाधित नेत्र को हम देखते हैं, दूरदृष्टि दोष के पीछे के कारण को हम समझते हैं। ये हमारा नेत्र, नेत्र के विभिन्न भाग। पहला कारण है नेत्र लेंस का पतला हो जाना और उसकी फोकस दूरी का बढ़ जाना। आप देख रहे हैं हमारे आंखों के अंदर जो नेत्र लेंस है ये खिंचकर पतला हो गया है। पतला हो जाने से फोकस दूरी बढ़ जाती है। जो पहले फोकस रेटिना पर था वो अब रेटिना के पीछे चला जाएगा, फोकस दूरी बढ़ गई। यह है पहला कारण। दूसरा, नेत्र गोलक का सिकुड़ जाना, अर्थात हमारी आंख छोटी हो जाए, नेत्र गोलक का सिकुड़ जाना तथा नेत्र लेंस व रेटिना के बीच की दूरी का घट जाना। पहले हमारा नेत्र गोलक यहां तक था, अब ये हमारी आंख या नेत्र गोलक सिकुड़ गया तो रेटिना अपनी पहले वाली स्थिति से आगे आ गई, या हम बोले लेंस और रेटिना के बीच की दूरी अब कम हो गई। तो इन दोनों में से कोई भी कारण हो सकता है। अब हमने देखी पास की वस्तु, अखबार पढ़ने गए हम, निकट की वस्तु, निकट की वस्तु से आने वाली किरणें नेत्र लेंस से अपवर्तन के बाद कहां मिलेंगी? फोकस पर। और फोकस तो हो गया है, कहां चला गया है फोकस? फोकस चला गया है रेटिना के पीछे, लेंस से दूर। तो ये प्रतिबिंब कहां बनेगा अब? ये प्रतिबिंब तो रेटिना के पीछे बनेगा, लेंस से दूर बन रहा है प्रतिबिंब, इसलिए इसका नाम है दूरदृष्टि दोष। चलिए देखें आप कैसे बना। इन दोनों कारणों के कारण अब निकट वस्तु से आने वाली प्रकाश की किरणें लेंस से अपवर्तन के बाद रेटिना पर नहीं मिल रही हैं, बल्कि रेटिना के पीछे मिलती हुई प्रतीत होती हैं। आभासी प्रतिबिंब अब रेटिना के पीछे बनता है, क्योंकि प्रतिबिंब रेटिना पर बना ही नहीं तो आपको पास की वस्तु दिखाई नहीं देगी। प्रतिबिंब लेंस से दूर बन रहा है, इसलिए इसका नाम पड़ा है दूरदृष्टि दोष। तो ये दो कारण और ये चित्र आपको बनाकर आना है। अब हम निवारण देख लें, समाधान देख लें दूरदृष्टि दोष का।
<clears throat> ये लीजिए हमारे नेत्र और उसके विभिन्न हिस्से। ये नेत्र बाधित नेत्र है जिसमें पास की वस्तु नहीं दिख रही है। अब हमें पास की वस्तु या निकट की वस्तु को देखना है, हम क्या करें? तो हमने देखा था कि निकट की वस्तु से आने वाली किरणें दूर रेटिना के पीछे मिल रही थी। अगर उन किरणों को हम अंदर की तरफ मोड़ दें, थोड़ा सा मोड़ दें, तो रेटिना पर मिलने लगेंगी, पास की वस्तु हमें दिखेगी। इसके लिए हम उत्तल लेंस लगे चश्मों का प्रयोग करेंगे। उत्तल लेंस अभिसारी लेंस होता है, ये किरणों को अंदर की तरफ मोड़ देता है, जिससे अपवर्तन के बाद अब किरणें रेटिना पर ही मिलती हैं, रेटिना पर ही वस्तु का आभासी सॉरी वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बन जाता है और पास की वस्तु हमें दिखाई देने लगती है। तो निवारण, उपयुक्त क्षमता का उत्तल लेंस किरणों को सिकोड़कर वस्तु के प्रतिबिंब को वापस रेटिना पर ले आता है तथा इस दोष का संशोधन हो जाता है। तो आपको संशोधन में ये चित्र बनाकर आना है। चलिए तो हम प्रश्न का उत्तर देख लें। आखिरी में क्या उत्तर या निष्कर्ष निकला, क्या सारांश है हमारे इस प्रश्न के उत्तर का। तो सबसे पहले आपको परिभाषा लिखना है। दूरदृष्टि दोष, जब मनुष्य को दूर की वस्तु तो अच्छी दिखाई दे, निकट की ना दिखाई दे, तो उसे कहेंगे दूरदृष्टि दोष। उल्टा कारण, कारण है नेत्र लेंस का पतला हो जाना या नेत्र गोलक का सिकुड़ जाना। दोनों ही स्थितियों में प्रतिबिंब लेंस से दूर रेटिना के पीछे बनता है। निवारण, निवारण के लिए हम उत्तल लेंस या अभिसारी लेंस लगे चश्मों का उपयोग करेंगे जो किरणों को वापस अंदर की तरफ मोड़कर रेटिना पर मिला देगा। इसमें भी हम आपको एक ट्रिक बताने जा रहे हैं जिससे आप भूलेंगे नहीं कि दूरदृष्टि दोष का निवारण किस लेंस से होता है। अब आप दूर को देखें, दूर, इसमें दा और रा दो वर्ण या लेटर हैं, जबकि अब आप उत्तल को देखें तो उत्तल शब्द में तीन वर्ण या लेटर हैं, उ, ता और ला। तो दो के लिए तीन, अर्थात दूरदृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का उपयोग होगा। दो से तीन का समाधान होता है। इसके अलावा जब आप दूर बोलते हैं, दू का अगर उच्चारण करें तो दू में ऊ की भी आवाज आती है, दू, और इसी ऊ से बनता है उत्तल। तो दूर, दू अर्थात ऊ, ऊ अर्थात उत्तल। तो दूर दृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस प्रयोग होगा। तो इस प्रकार आपने इस प्रश्न के उत्तर को और कारण और निवारण के चित्र को समझा।
उम्मीद है यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। इसे अधिक से अधिक लाइक तथा शेयर कीजिए एवं ऐसे ही अन्य शिक्षाप्रद वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।